नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में E P S ninety five pension धारक अपना पेंशन पे ऑर्डर नंबर यानी पीपीओ नंबर जो है वो अपना मेंबर आईडी यूज करके किस तरह से ऑनलाइन फाइंड आउट कर सकते हैं, तो उसी के बारे में अभी हम इस वीडियो में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। साथ में हम यहाँ पर हमारा पेंशन का जो डिटेल है वो हमारा पीपीओ नंबर यूज करके किस तरह से देख सकते हैं, तो उसके बारे में भी अभी मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो जी हाँ दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि ईपीएफओ द्वारा जो है वो ऑनलाइन पोर्टल जो है वो E P S ninety five pension धारकों के लिए चलाया जा रहा है, जिस पर जो है वो हम हमारा पीपीओ नंबर जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके बाद हमारा जो पेंशन का स्टेटस है तो वो भी वहां पर जो है वो हम ऑनलाइन देख सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ईपीएफओ का ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसे ओपन कर लेना है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां से भी आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है दोस्तों ये वेबसाइट ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको नीचे लेफ्ट साइड में Pensioners Portal का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो इस पर जो है वो आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप Pensioners Portal पर क्लिक करेंगे तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी ईपीएफओ द्वारा पेंशनर्स के लिए जो वेबसाइट चलाई जा रही है तो वो आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो है वो welcome to pensioners portal. तो यहाँ पर जो है दोस्तों आप लेफ्ट साइड में अगर देखेंगे तो आपको जो है वो यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे कि आपका जीवन प्रमाण इंक्वायरी, उसके बाद know your P P O number, then P P O inquiry, payment inquiry, know your pension status. तो यहाँ पर जो है दोस्तों ये चार ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ पर जो है दोस्तों हम हमारा जो पीपीओ नंबर है वो दो तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है वो सबसे पहले वाला तरीका जो है वो आपका जो पेंशन है जिस अकाउंट में जमा होता है यानी जिस बैंक अकाउंट में जमा होता है तो वो अकाउंट नंबर आप यहाँ पर एंटर करके आपको जो है वो सबमिट करना है, तो आपका जो पीपीओ नंबर का डिटेल है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसके लिए मैंने पहले से ही एक वीडियो डिटेल में बनाकर रखा है, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहां से भी जो है आप वो वीडियो देखकर आप आपका पीपीओ नंबर, आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है उसकी हेल्प से फाइंड आउट कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि ईपीएफ का जो मेंबर आईडी होता है तो इसका इस्तेमाल करके हम हमारा जो पीपीओ नंबर होता है वो किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमारा जो मेंबर आईडी होता है तो उसको यहाँ पर हमें जान लेना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि हमारा मेंबर आईडी जो है वो बहुत सारा लंबा होता है। उसमें से हमें कौन कौन से अलग अलग कोड है, उसमें से हमारा पीएफ अकाउंट नंबर कौन सा है, उसमें हमारा जो एस्टेब्लिशमेंट का आईडी कौन सा है, उसमें हमारा जो पीएफ का ऑफिस है तो उसका आईडी कौन सा है, तो इन सभी के बारे में पता होना चाहिए। तो मैं अभी आपको सबसे पहले इन्हीं के बारे में बताने वाला हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे कि मेंबर आईडी हमारा जो है वो उसी इस्तेमाल करके हम हमारा पीपीओ नंबर जो है वो किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप आपके स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल के तौर पर एक जो है वो मेंबर आईडी आपके लिए यहाँ पर टाइप किया है। तो इतना सारा जो लंबा मेंबर आईडी है तो इसमें हमारा स्टेट का कोड, हमारे पीएफ ऑफिस का कोड, हमारा जो एस्टेब्लिशमेंट का आईडी है और उसके बाद हम, हमारा जो पीएफ का अकाउंट नंबर है वो कौन सा है, तो वो कैसे हम यहाँ पर फाइंड आउट करें। तो जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले स्टार्ट में जो है वो हमारा जो स्टेट का कोड है वो होता है, उसके बाद हमारा जो तीन डिजिट का पीएफ ऑफिस का कोड है वो होता है, उसके बाद सात डिजिट का जो हमारा एस्टेब्लिशमेंट आईडी होता है वो है, और उसके बाद ये जो तीन एक्सटेंशन है वो है, उसमें हमें तीन जीरो जीरो डाल देना है। उसके बाद लास्ट के जो सात डिजिट है तो वो हमारा पीएफ का अकाउंट नंबर हो जाता है। तो यहाँ पर जो है दोस्तों अभी हम ये जो मेंबर आईडी है तो वो इस्तेमाल करके हम जो है वो हमारा पीपीओ नंबर जो है वो किस तरह से फाइंड आउट करना है वो अभी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो इस मेंबर आईडी में से जो है दोस्तों अभी आपको सबसे पहले जो है आपका स्टेट का कोड जो है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको जो है वो आपका पीएफ ऑफिस का जो कोड है तो वो इस ऑप्शन से जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो उसके बाद यहाँ पर जो सात डिजिट का आपका एस्टेब्लिशमेंट आईडी है तो उसे जो है वो आपको एंटर कर देना है। उसके बाद ये ये तीन जीरो जीरो है तो एक्सटेंशन यहाँ पे आपको एंटर करना है। उसके बाद आपका जो लास्ट सेवन डिजिट का पीएफ अकाउंट नंबर है तो उसे जो है वो यहाँ पे एंटर कर देना है। तो यहाँ पर जो है दोस्तों मैंने सारा इन्फॉर्मेशन जो है वो डिटेल यहाँ पर एंटर कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है वो सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है वो आपका पीपीओ नंबर जो है वो यहाँ पर मिल जाएगा, आपका मेंबर आईडी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद जो पेंशनर्स है तो उसका यहाँ पर नाम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है दोस्तों सुपर एनुएशन जो पेंशन का टाइप है तो वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो चलिए अभी हमने जो है वो हमारा पीपीओ नंबर हम किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं तो उसके बारे में जो है दोस्तों अभी हमने इस वीडियो में जानकारी ली। चलिए अभी हम जान लेते हैं कि हमारा जो पेंशन का जो डिटेल है वो हम यहाँ पर किस तरह से देख सकते हैं। तो हमारा जो पीपीओ का इंक्वायरी है या फिर हमारा जो पेमेंट का इंक्वायरी है तो वो जो है वो हम यहाँ पर हमारा जो पीपीओ नंबर जो है वो इस्तेमाल करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है दोस्तों सबसे पहले आपका जो पीएफ का जो ऑफिस है वो कौन से जोन में आता है, मतलब आपका जो ऑफिस है इश्यूइंग ऑफिस, तो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो है वो उसका कोड आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको आपका पीपीओ नंबर जो है वो एंटर कर लेना है। तो चलिए अभी मैं यहाँ पे मेरा पीपीओ नंबर जो है वो एंटर कर लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है मैंने मेरा पीपीओ नंबर जो है वो एंटर कर दिया। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो एंटर कर देनी है। उसके बाद ये जो आपको कोड यहाँ पर दिखाई दे रहा है जैसा का तैसा आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है। तो चलिए अभी मैंने ये जो कोड है वो टाइप कर लिया। उसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको मैसेज आ जाएगा click left side menu to view details. तो यहाँ पर जो है दोस्तों सबसे पहले हम हमारा जो पेमेंट का इंक्वायरी है तो उस पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है दोस्तों आपकी कितनी पेंशन जो है वो आपको क्रेडिट हुई है तो इसका डिटेल आ जाता है, ईयर आ जाता है, मंथ आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर पीपीओ नंबर आ जाता है, पेंशन का नाम आ जाता है, जिस बैंक अकाउंट में आपका पेंशन क्रेडिट हुआ है तो उसका अकाउंट नंबर आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो पेंशन अमाउंट है वो कितनी क्रेडिट हुई है हर महीने, तो उसका डिटेल यहाँ पर आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप आपका जो पीपीओ नंबर है तो उसकी भी इंक्वायरी आसानी से कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो पीपीओ का यहाँ पर डिटेल है तो वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको आपका पूरा डिटेल यहाँ पर दिखाई देगा, जैसे कि आपका पीपीओ नंबर, आपका मेंबर आईडी, आपकी जो पेंशन अमाउंट है वो, आपका जो नाम है वो। उसके बाद यहाँ पर आपकी एग्जिट डेट, ज्वाइनिंग डेट, आपका जो टोटल सर्विस है वो दिखाई देगा। उसके बाद कितने वेजेस पर जो है वो आपकी पेंशन यहाँ पर एप्लीकेबल की गई है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है दोस्तों आपको जो है वो यहाँ पर मिल जाएंगी। इसे जो है वो आप पीडीएफ में भी सेव कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो है वो इस तरह से हम जो है वो हमारी पेंशन से रिलेटेड जो है वो पूरी जानकारी देख सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आज हमने इसी के बारे में इस वीडियो में पूरी जानकारी ली। अगर दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा EPS ninety five pension धारकों में शेयर कीजिए, ताकि ये जो डिटेल विवरण आप आपकी पेंशन से संबंधित यहाँ पर ऑनलाइन देख सकते हैं तो इसकी जानकारी बाकी पेंशन धारकों को भी मिल सके। और दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे प्रेस करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो आने वाले अपडेट है वो आपसे किसी भी तरह से मिस ना हो सके। तो यहाँ पर जो है दोस्तों EPS ninety five pension धारकों के लिए ये जो ऑनलाइन पोर्टल ईपीएफओ द्वारा चलाया जा रहा है, तो इस पर जो है दोस्तों हम हमारा जो डिटेल विवरण है हमारी पेंशन से संबंधित तो वो आसानी से यहाँ पर देख सकते हैं। हमारा जो जीवन प्रमाण का इंक्वायरी है तो वो भी यहाँ पर हम आसानी से देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम हमारा जो पेंशन का पीपीओ नंबर है तो उसे भी आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है वो नो your pension status का जो ऑप्शन है तो उस पर क्लिक करके जो है वो हम हमारी जो पेंशन का स्टेटस है तो वो भी यहाँ पर जो है वो हम आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम जो हमारा पेंशन का स्टेटस है तो वो यहाँ पर किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं तो उसके बारे में भी मैं अभी आपको यहाँ पर डिटेल में बता देता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो है वो आपका यहाँ पर जो इशूइंग ऑफिस है तो उसे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो ऑफिस का आईडी है वो आ जाएगा। उसके बाद आपका जो पीपीओ नंबर है तो वो आपको यहाँ पर एंटर करके गेट स्टेटस पे क्लिक कर देना है। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो है वो आप आपका जो पेंशन का स्टेटस है तो वो इस तरह से आसानी से चेक कर सकते हैं, जिसमें आपको पीपीओ नंबर, पेंशनर्स का नाम, date of birth, pension status, pension has been credited up to May two thousand nineteen, कब तक पेंशन क्रेडिट हुई है और आपका जो लाइफ सर्टिफिकेट है वो कब तक वैलिड है, तो इसके बारे में आपको डिटेल जानकारी मिल जाएगी। तो जी हाँ दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में ये जो डिटेल पेंशनर्स के संदर्भ में जानकारी हम ऑनलाइन दे सकते हैं तो उसी के बारे में अभी हमने इस वीडियो के माध्यम से जानकारी ली। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और दूसरों के साथ शेयर कीजिए, ताकि ईपीएफओ द्वारा ईपीएस पेंशन धारकों के लिए ये जो ऑनलाइन पोर्टल की सुविधा उपलब्ध कराई गई है तो इसकी जानकारी बाकी पेंशन धारकों को भी मिल सके और वो भी अपना डिटेल जो है वो ऑनलाइन चेक कर सके। तो बस दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आगे भी ऐसे अपडेट जानने के लिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे प्रेस करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो बेल का बटन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजिए और साथ में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा E P S ninety five pension धारकों के साथ शेयर कीजिए ताकि ये जो इम्पोर्टेंट ऑनलाइन प्रोसीजर है तो इसकी जानकारी बाकी पेंशन धारकों को भी मिल सके। तो बस दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही।
इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कोई सवाल है या फिर कोई कमेंट है तो आप इस वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पे कर सकते हैं। और साथ में दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो उसके बाद बेल का आइकॉन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे जो आने वाले वीडियोज़ है वो सबसे पहले आपको देखने को मिल सके।